वेल हेलो गाइज, मेरा नाम है Kunal और आप बताओ क्या हाल चाल। सो गाइज यार आज की वीडियो में आप लोग के लिए एक बहुत ही कमाल का ट्रिक लेकर आया हूँ, जहाँ से आप इस ट्रिक से Freecharge का जो अकाउंट है उसको विदाउट ओटीपी लॉगिन कर सकते हो अपने Freecharge ऐप में। जो लोग दूसरे का रिचार्ज करके पैसा कमाते हैं उन लोग के लिए ये ट्रिक बहुत ही काम आने वाला है। तो आप इस वीडियो को एंड तक का देखो और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करने में कोई भी कंजूसी मत करना। सो, कोई भी ऑफर हो या उससे रिलेटेड कोई भी अपडेट हो, सबसे पहले आपको Telegram चैनल पर बताता हूं। तो अगर आपने अभी तक हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
सो गाइज इस ट्रिक के बारे में ऑलरेडी मैंने आपको Telegram पे बता दिया था कि इस तरह का ट्रिक आने वाला है। तो 90% से ज़्यादा लोगों का पॉजिटिव रिस्पांस था, इसलिए ये ट्रिक आप लोग के लिए मैं लेकर आया हूँ। इस ट्रिक से आपका यहाँ पे दो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। सबसे पहला तो आप विदाउट ओटीपी लॉगिन कर पाओगे। उसके बाद बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि इसके उसके नंबर से, अपने दोस्त के, अपने पड़ोसी के नंबर से Freecharge का अकाउंट क्रिएट कर लेते हैं। उसके बाद वो नंबर ही भूल जाते हैं कि हमने कौन सा नंबर से यहाँ पे अकाउंट क्रिएट किया था। और जब वो लॉगिन करने के लिए जाते हैं तो वहाँ पे ओटीपी जाता है, बट वहाँ पे ये नहीं दिखाता कि किस नंबर पे ओटीपी गया है। तो आप इस ट्रिक से वो नंबर भी पता कर सकते हो कि Freecharge अकाउंट पे कौन सा नंबर यहाँ पे डाला गया है। सो गाइज इस ट्रिक को अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आप जो भी Freecharge का अकाउंट यहाँ पे लॉगिन करना चाहते हो उसमें आपने जो भी ईमेल आईडी डाला हुआ है वो ईमेल आईडी आपके फ़ोन में यहाँ पे लॉगिन होना चाहिए। लॉगिन होगा तभी आप इस ट्रिक को अप्लाई कर सकते हो। तो सबसे पहले उस ईमेल आईडी को आप लॉगिन कर लेना। उसके बाद आपके पास जो भी Freecharge का लेटेस्ट वर्जन का ऐप है उसको आपको यहाँ पे अनइंस्टॉल करना है। अनइंस्टॉल करने के बाद वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और Telegram चैनल पे आपको एक Freecharge का ओल्ड वर्जन का एपीके मैं दे दूंगा एप्लीकेशन, उसको आपको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद उसको जैसे आप ओपन करोगे वहां पे आपको दो और ऑप्शन मिलेंगे लॉगिन करने के लिए। सबसे पहला Facebook से और यहाँ पे गूगल प्लस से। तो आपको गूगल प्लस वाला ऑप्शन पर टैप करना है। तो जैसे आप गूगल प्लस वाले ऑप्शन पर टैप करोगे आपके फ़ोन में जितनी भी सारी ईमेल आईडी आपने लॉगिन करके रखी है सभी आपको वहाँ पे दिखाई जाएंगी। तो जो भी आईडी आप लॉगिन करना चाहते हो बस उसको सेलेक्ट करके आप लॉगिन कर लेना है, आपका आईडी यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा। लेकिन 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 अभी काम यहाँ पे ख़त्म नहीं हुआ है। अगर आप यहाँ पे लॉगिन करने के बाद रिचार्ज करने के लिए जाओगे या फिर कुछ भी करने के लिए जाओगे तो वहाँ पर आपको एक प्रॉब्लम दिखाया जाएगा, कनेक्शन not secure का, ठीक है। तो जितनी बार भी आप कुछ भी क्लिक करोगे, यहाँ पे रिचार्ज करने के लिए जाओगे या फिर कुछ डील्स वगैरह परचेज करने के लिए जाओगे तो आपको बस यही प्रॉब्लम दिखाया जाएगा कि कनेक्शन not secure. तो इसका सॉल्यूशन क्या है, क्योंकि अभी काम खत्म नहीं हुआ है। अभी जो आपने Freecharge का ओल्ड वर्जन का एपीके इंस्टॉल किया है इसको आपको प्ले स्टोर से जाके अपडेट कर लेना है लेटेस्ट वर्जन पे। तो प्ले स्टोर से जाके आप लेटेस्ट वर्जन में जैसे अपडेट करते हो उसके बाद ओपन करोगे, आपका यहाँ पे ओल्ड जो आईडी आपने लॉगिन किया था वो लॉग आउट नहीं होगा, वो आईडी वहीं पे लॉगिन रहेगा। उसके बाद आप चाहो तो वहाँ पे रिचार्ज करो, डीटीएच बिल पे करो, जो भी करना है करो, कोई दिक्कत नहीं है। आप कोई प्रोमो कोड अप्लाई कर सकते हो, रिचार्ज कर सकते हो। आपका यहाँ पे विदाउट ओटीपी लॉगिन हो गया है। अगर आप इसका अनलिमिटेड ट्रिक जानना चाहते हो और बार बार अलग अलग अकाउंट को लॉगिन करना चाहते हो तो इसका ट्रिक बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले आपका जो लेटेस्ट वर्जन का Freecharge ऐप है उसको क्लियर डेटा करना है। क्लियर डेटा करने के बाद उसको अनइंस्टॉल करना है। अनइंस्टॉल करने के बाद आपको वापस से ओल्ड वर्जन ऐप को इंस्टॉल करना है। उसके बाद उसमें गूगल के वाया आपका अकाउंट को लॉगिन करना है। उसके बाद प्ले स्टोर पे जाके वापस से ऐप को अपडेट कर देना है और आपका अकाउंट यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा। तो इस ट्रिक को जितनी बार भी रिपीट करोगे आप जो है अलग अलग आईडी को यहाँ पे लॉगिन कर सकते हो।
सो गाइज उम्मीद करता हूँ ये ट्रिक आप लोग को पसंद आया होगा और इस ट्रिक से आप कुछ ना कुछ अर्निंग जरूर से करोगे। तो वीडियो पसंद आया तो अपने आप से एक लाइक जरूर कर देना और चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही बहुत ही कमाल के वीडियोस लाता रहता हूँ। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।